Hello everyone, welcome to Shaliniclasses. I hope आप सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई भी डेली बेसिस पे कर रहे होंगे, जो कि आपका एक इंपॉर्टेंट वर्क है, आपको करना चाहिए। कुछ दिनों से मेरी कुछ तबीयत नहीं ठीक थी, इसलिए मैं क्लास नहीं ले पाई थी। आज कुछ अच्छा फील हो रहा है, इसलिए मैंने सोचा कि क्लास करते हैं। आज का जो ये क्लास है ये इंपॉर्टेंट है। मैं कुछ बातें बता दूं पहले। ये जो क्लास है ये बाल विकास की क्लास है। पचास नंबर का आपका पेपर आएगा बाल विकास का। ये पहला पेपर है आपका, एक दिन में तीन पेपर होंगे आपके, ठीक है। अब मैं अभी तक जो एक्सरसाइज मैं हर सब्जेक्ट की करवा रही थी वो आपको एकदम मिले जुले क्वेश्चंस थे कि किस उस चैप्टर से, हर चैप्टर से मिक्स क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ एक आइडिया देना चाह रही थी मोटा मोटा कि आपको समझ में आए। लेकिन आज से मैं हर एक जो सब्जेक्ट है उसकी जो जो भी एक्सरसाइज करवाऊंगी वो चैप्टर वाइज करवाऊंगी, ताकि आपका एक पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर रहे कि पहले चैप्टर से इससे ज़्यादा क्वेश्चंस आ नहीं सकते हैं। फिर जब सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे तो हम इसका एक पूरा फास्ट रिवीजन करेंगे, लेकिन पहले हम पर्टिकुलर पर्टिकुलर सब्जेक्ट को जो है उनके एक एक चैप्टर को जितनी एक्सरसाइज है वो कंडक्ट कर लेते हैं। तो जो थ्योरीज चल रही वो थ्योरी अपने टाइम टू टाइम चलेगी, लेकिन बीच बीच में क्वेश्चंस भी जो पीछे के चैप्टर पूरे हो गए हैं उनके एक्सरसाइज भी चलेंगे कि एक चैप्टर से इतने क्वेश्चन से ज़्यादा बाहर नहीं आएगा। जब आप सेंटर हॉल में बैठे तो आपको क्लियर है कि हाँ मेरा ये दो चैप्टर, पांच चैप्टर, छः चैप्टर एकदम क्लियर है कि इससे बाहर क्वेश्चन आएगा ही नहीं, जितना उसके अंदर है मैं अब सारा कर लेना है। इस टाइप का मोटिव लेके मेरा चलना है कि आपको अब जितना भी कुछ करवाया है वो सब मिसलिनियस था, एकदम मिला जुला था। अब हम आपको हर एक चैप्टर की एक एक पर्टिकुलर एक्सरसाइज करवाएंगे। इसलिए मैंने स्टार्टिंग से ही किया, बाल विकास लेंगे, फिर शिक्षण अधिगम लेंगे, फिर आपका साइंस, मैथ, जैसे जैसे आपका पेपर का टर्म है उसी की बेस पे हम चलते चलेंगे और एक चैप्टर, एक चैप्टर, दो चैप्टर ऐसे करते चलेंगे। जैसे मैंने मैथ की क्लासेस की, मैथ में यही किया, फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट एक्सरसाइज। इसी तरह से हम हर एक सब्जेक्ट को करते चलेंगे ताकि आपका पूरा टर्म जो है वो क्लियर हो जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए कि आपको ये क्लास कैसे लगी, आपको ऐसे ही क्वेश्चंस की सीरीज़ चाहिए या नहीं चाहिए, इन सब बातों पे, ठीक है। चलिए अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप शालिनी DELED क्लास के साथ बने हुए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। ये आज बाईस तारीख है और मैंने अभी रिसेंट में ही नोट्स बनाई है। राइटिंग थोड़ी इधर उधर है क्योंकि थोड़ी जल्दीबाजी में नोट्स बनाई है। चलिए देखते हैं क्या है ये part first, lesson first, chapter first, बाल विकास का अर्थ, आवश्यकता तथा क्षेत्र, अभ्यास फर्स्ट है, एक्सरसाइज हमारी पहली है। अब हम अपने क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन आज का मैंने यहाँ पर क्या लिया है वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, बाल विकास की अवधारणा स्पष्ट करते हुए किन्हीं दो परिभाषाओं का उल्लेख कीजिए। हमको यहाँ पे जो बाल विकास का कॉन्सेप्ट है, जो मोटिव है, जो ऑब्जेक्टिव है वो लिखना है। दो नंबर का क्वेश्चन ये मेनली पूछा जाता है और बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछ लिया जाएगा। पहला चैप्टर जो था उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि बाल विकास की अवधारणा को स्पष्ट करिए और किन्हीं दो परिभाषाओं को लिखिए, कोई दो हमको डेफिनेशन लिखनी है। तो अब हम देखते हैं क्या है, इसका आंसर कैसे लिखते हैं।
आप मोटा मोटा जो मुद्दा है वो देखो यार, सिंपल सी बात है, आप अच्छी चीज़ों को समझो कि क्या उसके सब्जेक्ट के अंदर, उसके बाद आप इतने बड़े हो चुके हैं कि खुद बना कर लिख सकते हैं। बस चीज़ों को समझते चाहिए, कुछ लाइनें याद करिए, सब हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए, बस पढ़ते रहिए। मानव विकास का अध्ययन मनोविज्ञान की जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है उसे बाल मनोविज्ञान कहा जाता है। मानव विकास का ह्यूमन डेवलपमेंट की जो स्टडी है वो जिस मनोविज्ञान की ब्रांच के अंदर की जाती है उसको हम बाल मनोविज्ञान कहते हैं, उसको हम बाल विकास कहते हैं। परंतु अब मनोविज्ञान की उस शाखा को हम बाल विकास के नाम से जानते हैं। पहले हम उसको बाल मनोविज्ञान के नाम से जानते थे, लेकिन अब हम उसको बाल विकास के नाम से जानते हैं। तो इसके अवधारणा का एक कॉन्सेप्ट है, सिर्फ समझना क्या है कि जिसमें बच्चे का विकास हो, जिसमें ऐसा कॉन्सेप्ट लाया जाए जिसमें कुल मिलाकर सिर्फ बच्चे का विकास कैसे करना है, क्यों करना है, कब करना है, क्या होना चाहिए, कैसे कैसे कर सके, इन सब चीज़ों का जो कॉन्सेप्ट है कि जिससे ऐसी अवधारणा क्लियर हो कि सिर्फ बच्चे के विकास पे फोकस रहे। यही उसकी अवधारणा, यही उसका कॉन्सेप्ट है कि हम एक बच्चे का अच्छा विकास कैसे कर सकते हैं, हम बच्चे का विकास जिस अध्याय के अंदर करते हैं या जो स्टडी हम पढ़ते हैं उसको क्या कहते हैं, उसको हम बाल विकास कहते हैं, बाल मनोविज्ञान कहते हैं। यही सारे टॉपिक्स हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं परिभाषा। एक बात और क्लियर कर दूं कि जैसे आपको परिभाषा यहाँ पे पूछा है ना, तो आप जब एग्जाम्पल में लिखते हैं या एग्जाम्पल आपसे यहाँ पे पूछ ले या परिभाषा आपसे पूछ ले, तो आप एक जो उसका दो, एक क्वेश्चन में दो आंसर जैसे रहते हैं, जैसे अभी इसमें अवधारणा थी फिर परिभाषा है। परिभाषा जब आप अलग से लिखने लगी ना तो आप ऐसे थोड़ा सा मतलब लिख विख दीजिए तो वो चीज़ें क्लियर रहती है कि हाँ इसके ऊपर कॉन्सेप्ट था, अब परिभाषा है। ठीक है, बात आगे देखते हैं। मैंने यहाँ पर एक ही डेफिनेशन ली है, डेफिनेशन का जो एक वीडियो है मैंने बनाया है आपको, आप वहाँ पे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो मैं पहले से पढ़ाई हूँ, यहाँ पर मैंने आपको समझाने की कोशिश की हुई है कि एक चैप्टर से इतने क्वेश्चन है। क्रो और क्रो साहब की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है टेट के लिए। हर चीज़ पढ़ो तो भाई टेट के लिए भी पढ़ो ना, सुपर टेट के लिए भी पढ़ो, ctet के लिए भी तो पढ़ो, क्यों डीएलएड के लिए सिर्फ पढ़ रहे हो, बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए अभी से पढ़ते चलो, जो इंपॉर्टेंट है, जो प्रॉब्लम मैंने फेस की वो आप ना फेस करें, इसलिए बता रही हूँ। इतना मोटिव मान के चलो कि टेट ही नहीं, सिर्फ डीएलएड नहीं देना है, टेट, सुपर टेट, ctet सब देना है और ए वन नंबर ले आने हैं। ठीक है, बात क्रो एंड क्रो की परिभाषा यहाँ पे है कि बाल मनोविज्ञान वह वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल की अवस्था से लेकर किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक करता है। बाल मनोविज्ञान के बारे में क्रो साहब ने कहा है कि यह एक ऐसा वैज्ञानिक अध्ययन है, एक ऐसा साइंटिफिक स्टडी है जो व्यक्ति के विकास का, उसकी डेवलपमेंट का, जो उसकी अध्ययन है वो गर्भकाल के गर्भकाल से लेकर किशोरावस्था, एडोलसेंस की जो इनिशियल स्टेज, स्टार्टिंग एज होती है उस तब तक करता है। ठीक है, बात बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन बहुत बार पूछी गई है। तो आपका एक क्वेश्चन यहीं पे समाप्त हुआ। आपसे ऐसे कुछ पूछे तो आप ऐसे लिख के आगे बढ़ सकते हैं, आपको अच्छा नंबर आपको मिल जाएगा। ठीक है, बात मैंने आपको यहाँ पे एक ही डेफिनेशन ली हुई है फिलहाल। दूसरा क्वेश्चन आज का मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, बाल विकास की आवश्यकता एवं क्षेत्र को स्पष्ट करिए। अब बाल विकास की ह्यूमन child development की नीड क्या है, चाइल्ड डेवलपमेंट का एरिया क्या है, इन सबको क्लियर करना है। तो मैंने इसके ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, प्लेलिस्ट में डाल दूँगी।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी लिंक, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ओवरराइट नहीं की, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको आंसर्स का नहीं लिखा है, सिर्फ आपको क्वेश्चंस बताए हैं कि आपको इस चैप्टर से ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। थोड़ा सा मैं बता दूँ आवश्यकता क्या है। आप बाल विकास सब्जेक्ट जो पढ़ रहे हैं क्यों पढ़ रहे हैं, बच्चे का अच्छा सर्वांगीण होल डेवलपमेंट करने के लिए। अब एरिया उसमें उसका हर फील्ड का सारा सर्वांगीण विकास के अंदर हर डेवलपमेंट आ जाएगा ना, घर के एक अच्छे व्यक्ति के लिए, एक अच्छे चरित्र के लिए, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, उसका उद्देश्य पूरा हो, ये सारी चीज़ें उसके एरिया में आ जाती है। और नीड्स भी हो जाती है, क्यों ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है, ये सारे टॉपिक्स जो है इसके अंदर आ जाते हैं। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। आज का मैंने थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर लिया है, देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। बाल मनोविज्ञान के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, psychology के अंदर किया जाता है, तो बाल मनोविज्ञान के अंदर या शिक्षक मनोविज्ञान के अंदर या किशोर मनोविज्ञान के अंदर। तो आपको बहुत सिंपल ही इसका आंसर बताना है। आप देखिए बाल मनोविज्ञान पूरा, जाहिर सी बात है कि हम बाल मनोविज्ञान के अंदर ही पढ़ेंगे, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत हम व्यवहार के वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। आज का मैंने यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन लिया है, 2019 के डीएलएड में आया है, इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, करवाऊंगी, आप अभी चिंता मत करिए, जो क्वेश्चन आते जा रहे हैं वो देखते चलिए फिलहाल के लिए। बाल विकास के बाल विकास में अधिगम को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। जो बाल विकास का कॉन्सेप्ट है उसमें जो अधिगम यानी कि लर्निंग को, बाल विकास में अधिगम को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक लिखिए कि अधिगम को ऐसे कौन से कारक हैं जो प्रभावित करते हैं, जो इम्पैक्ट डालते हैं कि हाँ इनसे ये प्रॉब्लम होगी, ये नहीं होगा तो ये दिक्कत होगी, ये सब चीज़ें क्या हैं ये समझते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, 2019 में पूछा गया, अभी लेटेस्ट ही पूछा गया है, तो ये बात है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस पर फोकस करिए, ध्यान रखिए। ठीक है बात, अब देखते हैं वो कारक या फैक्टर्स जो हैं वो क्या क्या हैं। तो यहाँ पे मैंने टॉप 6 को लिया हुआ है, देखते हैं क्या है। पहला है विषय सामग्री का प्रस्तुतिकरण, दूसरा है समय व थकान, फिर तीसरा है बालकों का शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, चौथा है सीखने की इच्छा, पांचवा है पुनर्बलन, छठा है वातावरण। अब देखिए क्या है इसके अंदर। पहला समझते हैं विषय सामग्री का प्रस्तुतिकरण। आप कोई सब्जेक्ट पढ़ाने जा रहे हो और उसका प्रेजेंटेशन ही आप जो है क्लास में अच्छा नहीं दोगे तो बच्चे को समझ में आएगा? कुछ नहीं आएगा। आप हिंदी पढ़ाने जा रहे हो और इंग्लिश में प्रेजेंटेशन दो क्योंकि आप केरला से पढ़ के आए हो, साउथ टाइप के, साउथ के टीचर हो, तो क्या ये चीज़ समझ में आएगी? ये तो कोई बात नहीं होती है। तो क्या है आपको present first impression is last impression ना, इसलिए तो कही गई है ये बातें। तो क्या है, आप विषय सामग्री का प्रेजेंटेशन अच्छा दो, आप विषय सामग्री का प्रेजेंटेशन इतना बढ़िया दो कि बच्चे उससे रिलेट कर सकें, वो अपने आप को खुद जोड़ सकें, उनकी मातृभाषा में दो, आसान भाषा में दो, ताकि वो चीज़ें उनको समझ में आए, उनके पूर्व ज्ञान से जोड़ के दो। तो यही चीज़ है, अगर आप लर्निंग करवा रहे हो बच्चे की अच्छी चाहते हो उसका विकास डेवलपमेंट पूरा जो है वो होल हो, तो आपको प्रेजेंटेशन जब स्टार्टिंग आप करने तब तक वो चीज़ अच्छी होनी चाहिए। तो पहला बात तो ये, पहला कारण ये हो गया। दूसरा समय व थकान।
समय और थकान टाइम पे दो। आप लंच के टाइम पे हो गया, बोलो कि आज लंच नहीं करना, क्लास लेनी, तो ऐसे बच्चे नहीं कर पाएंगे, भूख लगती है, छोटे बच्चे हैं, आपको खुद लगती है तो बच्चे हैं, तो थकान। अब थके रहे बच्चे, खे, गेम खेल के आए हो, थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं, मतलब थक गए हैं। अब गेम खेल के बच्चे दौड़ कर आए हैं और आप तुरंत तुरंत उनको मैथ की क्लास लगवाने लगो, ये सब नहीं, तो ईजी वाली क्लास डालनी चाहिए। तो समय और थकान का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए क्योंकि लर्निंग में अफेक्ट करते हैं। तीसरा है बालकों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य। बालक के जो शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बच्चा फिजिकली हेल्थ है, फिजिकली अगर बच्चा फिजिकली हेल्दी है तो अच्छे से डेवलपमेंट उसका होगा। अगर वो विकलांग है तो कोई प्रॉब्लम है, अगर आँख में कोई प्रॉब्लम है, सुनने में कोई प्रॉब्लम है, तो फिर उसका विकास लर्निंग की जो प्रोसेस है उसमें बाधा क्रिएट हो जाएगी ना, उसमें जाहिर सी बात है कि बाधा क्रिएट हो जाएगी। मानसिक स्वास्थ्य अगर बच्चा मेंटली ही फिल फुलफिल नहीं है, अगर मेंटली हेल्दी नहीं है तभी बहुत प्रॉब्लम होगी, उसका मन ही नहीं लगेगा पढ़ने में। आप कितना भी फोकस करवाएंगे, डांट मार कर कितनी देर आप पढ़ा, डांट मार कर कितनी देर पढ़ा सकते हैं, नहीं पढ़ा सकते हैं। तो ये भी एक कारक हो गया जो लर्निंग में दिक्कत करता है। चौथा कारक है सीखने की इच्छा। अब जो बच्चे की सीखने की इच्छा ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम ऐसी हो रही है, अब कोई दिक्कत है, उसका मन ही नहीं, तो आप कितनी देर सिखाएंगे, नहीं सिखा सकते हैं। पांचवा है पुनर्बलन। वो मोटिवेटेड ही नहीं है, उसके अंदर वो करने की इच्छा, एक बार कर लिया, डांटे आप दोबारा कर लिया, फिर होमवर्क दिया तब कर लिया, लेकिन फिर दोबारा अगर चौथी बार आप कैसे करवाएंगे, तो पुनर्बलन भी उसको मोटिवेशन भी तो चाहिए, रेनफोर्समेंट भी तो चाहिए। फिर सिक्स है वातावरण, डेवलप, उसके इन्वायरमेंट भी चाहिए। इन्वायरमेंट आप स्कूल में जितनी देर रहेगा, पाँच घंटे आप उतना दे सकते हो, लेकिन घर पर जाने के बाद फिर वही अजीब इन्वायरमेंट मिल गया उसको, अच्छा में पढ़ाई कर, कोई इन्वायरमेंट ही नहीं, बच्चे सब खेल रहे हैं, गाँव के लोग हैं, ऐसे वैसे बहुत तरीके हैं। ये नहीं कि गाँव में ही सब कुछ ख़राब होता है, वहाँ पर भी अच्छा मिलता है, लेकिन ये है कि वातावरण तो चाहिए, हर चीज़ के लिए एक अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए, तो पढ़ाई के लिए तो मेनली चाहिए। तो ठीक, तो यहाँ पे हमने टॉप सिक्स बाधाओं को पढ़ लिया कि ये जो है ये लर्निंग में अफेक्ट करते हैं। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई भी दिक्कत हो कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। चलिए अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। आज का फिफ्थ क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिया हुआ है, बाल विकास के सिद्धांतों का शैक्षिक महत्व बताइए। जो ये child development है, जो इनके सिद्धांत है, उनका शैक्षिक महत्व क्या है, यानी कि जो एजुकेशन हो रही इनमें क्या इनकी इंपॉर्टेंस है। तो बाल विकास के जो इम्पोर्टेंस है उनको देखते हैं कि ये शिक्षा में कैसे प्रभावित करते हैं। पहला टॉपिक यहाँ पर है बाल विकास की अवस्थाओं का अध्ययन, बालक की विकास की अवस्थाओं का अध्ययन। जो ये बाल विकास का टॉपिक है, अगर टीचर कोई पढ़ रहा है तो क्यों पढ़ रहा है, इसलिए पढ़ रहा है कि जब वो प्राइमरी में जाए या आप प्राइमरी में जाएँ तो आपको ये बात पता हो कि हमको बच्चे का विकास जो करना है वो कैसे करना, किस किस स्टेज में किसका। आप फिफ्थ क्लास के बच्चे को का खा पढ़ने के लिए दोगे तो ये कोई डेवलपमेंट है, कोई डेवलपमेंट नहीं है। और आप छोटे बच्चे को आप फिफ्थ क्लास क्वेश्चन दोगे कभी नहीं कर पाएगा। तो बालक के विकास की जो अवस्थाएं हैं, जो शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, ये सब जो अवस्थाएं चलती आ रही हैं, इनका आप अध्ययन करेंगे तो ये आप जब विकास करने जाएंगे तो उसमें आपको ये सहायता करेगी। दूसरा यहाँ पर है कि बालक के वंशानुक्रम वातावरण का अध्ययन। आप बच्चे के जो उसकी हेरिडिटी है, जो उसका एनवायरनमेंट है, उसके बारे में अच्छे से रिलेट कर पाएंगे, उसको आप समझ पाएंगे, उसको आप पढ़ेंगे तभी तो आपको उस, उसकी शिक्षा में महत्व कर पाएंगे, उसकी हेल्प कर पाएंगे, उसकी मदद कर पाएंगे।
तीसरा है व्यक्तिगत अंतर कर सकेंगे, आप समझ पाएंगे जब आप इन चीज़ों से पढ़े रहेंगे। बाल विकास जो चाइल्ड डेवलपमेंट, आप जब उसकी पूरी नॉलेज आपको रहेगी, आप एजुकेशन सब्जेक्ट को पढ़ के जो बच्चे बीए कर रहे हैं या एमए कर रहे हैं उन सबको इनकी ब्रीफ नॉलेज इतनी रहती है कि वो जब प्राइमरी में जाते हैं तो उस चीज़ को अच्छा रिलेट कर पाते हैं कि इस बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, वो कैसे समझेगा। तो क्योंकि आप जब पढ़ा रहे हैं तो एक क्लास में दस परिवार से बच्चे आए, ज़रूरी नहीं कि सब एक ही जगह से हों, अलग अलग कास्ट के हैं, अलग अलग उनका रहन सहन है, तो उनके हिसाब से समझाना भी तो आपका विकास। आप जब जाने रहेंगे कि हाँ इस बच्चे को सिखाने का ये तरीका है, ये कड़ी है, तभी तो आप सिखा पाएंगे। तो एक कारण तो ये हो गया कि हमको ये चीज़ क्यों पढ़नी चाहिए, इसमें कैसे हमको मदद मिलती है, क्या महत्व होता है। फिर यहाँ पे चौथा है विकास बेहतर करने के लिए अध्ययन है। आप डेवलपमेंट कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, आपको किसी चीज़ का एक्सपीरियंस है तो आप उस चीज़ को अच्छा करेंगे इन कंपैरिजन टू अनएक्सपीरियंस चीज़ों को। आपको कोई चीज़ पहले आपने की है, आपको पता है कि हाँ इस स्टेप के बाद ये स्टेप, इस स्टेप के बाद ये स्टेप, कोई रेसिपी बनानी है तो आपको पता है ना कि ये के बाद ये, के बाद ये, या कोई प्रोजेक्ट हैंडलिंग करनी है तो इसके बाद ये स्टेप है, हमको ये प्रेजेंट करना है वो, तो आपको जब पता है तब आप उस चीज़ को अच्छे से कर पाएंगे। तो इस चीज़ के बारे में आप पहले से जब पढ़े रहेंगे तभी आप बच्चे का अच्छा विकास कर पाएंगे। अब बच्चे को हम ये सिखाएंगे, अब बच्चे को हम ये सिखाएंगे, अब बच्चे को हम ये सिखाएंगे, ठीक है बात। फिर यहाँ पे विशिष्ट बालकों का अध्ययन। अब विशिष्ट बालक में बहुत अच्छे वाले बालक भी आते हैं और ख़राब बालक। ख़राब और अच्छे बालक का मतलब ये है कि बहुत तेज़ बच्चे होते हैं जिनकी इंटेलिजेंस लेवल बहुत हाई होती है वो भी आते हैं, जिनकी मंद बुद्धि होती है वो भी आते हैं, और जो बहुत शरारती होते हैं वो भी आते हैं। बहुत टाइप के जो बच्चे विशिष्ट बालक के अंदर सब आते हैं। ये नहीं कि सब अच्छे बच्चे जो हाई टॉप क्वालिटीज़ के बच्चे हैं जो पढ़ने में बहुत ब्रिलियंट है वही आते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, इसमें सब आते हैं। इनका भी अध्ययन है क्योंकि एक क्लास में तरह तरह के बच्चे मिलेंगे, तो आप जब इनके बारे में पहले से पढ़े रहेंगे तभी उनको उनके हिसाब से सिखा पाएंगे कि कैसे हमको इस बच्चे का विकास करना है, कैसे इस बच्चे को बैठा कर रखना है, कैसे शांत करना है, कैसे पढ़ाना है, कैसे उसको इंगेज रखना है कि उसे हम फंसा रहे हैं, परेशान ना करें दूसरे बच्चों को, ये सारी बातें आती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर यहाँ पे है बालक की रुचियों प्रेरणाओं का अध्ययन। अब बालक को किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट आता है, वो कैसे पढ़ने में ज़्यादा, किस चीज़ को जल्दी समझेगा, क्या टॉपिक उसको ज़्यादा रिलेट करेंगे, कैसे आप उसको मोटिवेट करेंगे, क्योंकि जो इंट्रिंसिक मोटिवेशन होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। किसी भी चीज़ के लिए बच्चा अगर इंटरनली मोटिवेटेड है तो वो उसको अच्छे से करेगा, या उस चीज़ से खुद रिलेटेड हो गया है, या आपने उसको ऐसा प्रेजेंटेशन दिया कि वो रिलेट कर पा रहा है, तो वो सब चीज़ें जो होती हैं वो ज़्यादा इम्पैक्ट डालती हैं। तो इन सब चीज़ों की जो स्टडी होती है वो आप बाल विकास के अंदर पढ़ते हैं, ताकि आपको उसको इम्पैक्ट जो पड़ता है वो अच्छा पड़ता है और शैक्षिक विकास भी ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है बात, I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। 2019 के प्रीवियस ईयर में आया हुआ ये पेपर का क्वेश्चन है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वो मैंने इसमें कवर किए हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, ये सिक्स्थ क्वेश्चन है, 2019 में ये भी आया हुआ प्रीवियस ईयर। मैंने 2019 के पेपर को लिया हुआ है। ये पहले चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो ये मत समझिए कि पहले चैप्टर में कुछ वैसा ऊपर से पूछने वाली चीज़ें नहीं है, थ्योरेटिकल टाइप है तो लिख लेंगे, तो आप समझे रहेंगे तभी इस चीज़ को लिख पाएंगे। देखते हैं क्या दिया है।
बालक के विकास में जो परिवर्तन होते हैं उनका संबंध शरीर और मन दोनों से होता है, स्पष्ट किए। बालक का जो विकास है, जो भी उसमें चेंजेस हो रहे हैं, जो भी उसमें परिवर्तन हो रहे हैं, उनका जो रिलेशन है वो शरीर, उनकी बॉडी से और उनके मन, जो उनकी मेंटल पावर है उससे कैसे है, हमको ये चीज़ स्पष्ट करनी है। तो जो देखते हैं इसके अंदर इसका हम आंसर राइट कैसे कर सकते हैं। अच्छा, क्या इसका आंसर हो सकता है? तो विकास का संबंध शरीर और मन दोनों से होता है। जो डेवलपमेंट है उसका जो रिलेशन है वो हमारे शरीर और हमारे मन दोनों से, हमारी बॉडी से और हमारी मेंटल पावर दोनों से होता है, क्योंकि वो दोनों का समाहित रूप ही डेवलपमेंट के लिए आगे बढ़ाता है। क्योंकि विकास एक ऐसी प्रक्रिया है या एक ऐसा प्रोसेस है जो जीवन पर्यंत चलता है, एक ऐसा कॉन्टीन्यूस लर्निंग का प्रोसेस है जो होल टाइम चलता रहता है, जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। तो अब आप जब कोई बच्चा जन्म लिया है उसकी टिल डेथ तक वो वूम टू टूम कितनी स्टेजेस में चीज़ें, कितनी स्टेज में चीज़ें चेंज हो रही हैं, पढ़ रहा है, डेवलपमेंट कर रहा है, विकास कर रहा है, अब ये बात नेक्स्ट लेवल में पाँच साल में, छः साल में ये, तो ये डेवलपमेंट है। तो इसके लिए क्या है कि हेल्दी रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। शरीर से आशय शारीरिक विकास से होता है। शरीर से यहाँ पे आशय क्या है? शारीरिक विकास से। आप फिजिकली हेल्थ रहेंगे तो चीज़ों को अच्छे वे में कर पाएंगे। अगर आप बीमार हैं तो आपकी पढ़ाई ब्रेक हो जाती है। तो बच्चे भी ऐसे, जब अभी हमारे अंदर वो कैपेसिटी नहीं है तो बच्चों के अंदर कैसे होगी? तो अगर आप लर्निंग करना चाहते हैं, आपकी अच्छी लर्निंग हो, तो आपको हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है। मानसिक विकास का आशय मन से, मानसिक विकास मन का जो यहाँ पे मतलब है वो मानसिक विकास से, मेंटल डेवलपमेंट से। आप मेंटली अगर हेल्दी हैं तो आप अच्छे से रिलेट कर पाएंगे और अच्छे से सीख पाएंगे, आपका डेवलपमेंट अच्छा होगा। क्योंकि मानसिक विकास का उदय, क्योंकि मानसिक शक्तियों का उदय होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप अगर मन कोई भी चीज़ सीख रहे हैं तो शरीर और मन दोनों चाहिए, तो आपकी मेंटल जो पावर वो उसका उदय होना, उसका जागृत होना बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ को सीखने के लिए। मानसिक विकास के अंदर का समझने की शक्ति, अगर आप मेंटली हेल्दी हैं, फिजिकली हेल्दी हैं तो आप जल्दी ग्रैप्स कर लेंगे चीज़ों को। टीचर कोई चीज़ सिखा रहा है आप अच्छे से सीख जाएंगे। स्मरण की शक्ति, टीचर ने पाँच दिन पहले कुछ पढ़ाया था तो हाँ मुझे अगर हल्का सा हिंट भी टीचर देगा तो अभी आप रिलेट कर पाएंगे, हाँ उस दिन हमने ये पढ़ा था, तो वो चीज़ें अच्छी है। ध्यान के फोकस कर, टीचर कोई चीज़ पढ़ा रहा है या दोबारा रिवाइज़ करा था, आप फोकस कर पाएंगे उन चीज़ों को। क्षमता विचार, मतलब विचार जो है, कोई भी चीज़ जैसे मैथ की कोई क्लास है, रीजनिंग की कोई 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 ऐसी भी कोई चीज़ है, ऐसा नहीं है कि छोटे बच्चे हैं तो उसमें रीजनिंग और मैथ का क्या इतना मतलब है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो बच्चों को सोचने पे मजबूर करती हैं। तो आप जब बच्चों के अंदर वो क्षमता का विकास करवाएंगे, बच्चे फिजिकली मेंटली हेल्थी रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, तभी तो चीज़ों को सोच पाएंगे। आप ये सारे एग्जाम्पल्स को ना, कुछ चीज़ों को बाल विकास में जो आप घर में बच्चे रहते हैं उनसे रिलेट करके जब सीखेंगे ना, तो वो चीज़ें आपको ज़्यादा इम्पैक्ट डालेंगे और आप अच्छा सीख पाएंगे। हम बाल विकास यहाँ पढ़ रहे हैं क्योंकि जब हमको प्राइमरी में जाना है तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे हमें देखने को मिलेगी, तो इसलिए बी फोकस होकर चीज़ों को अच्छे से रिलेट करके पढ़िए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा है, सातवां क्वेश्चन यहाँ पे हमने लिया है, ये भी 2019 से पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के मैंने सारे क्वेश्चंस लिए हुए हैं जो रिसेंट में 2019 में आए हैं, उसी को मैंने यहाँ पर लिया हुआ है।
क्या कह रहा है वो देखते हैं। शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछने को मिल जाएगा एक नंबर में। या शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा है, जो शैशवावस्था हमारी चल रही है, इन्फेंसी की जो स्टेज चल रही है, उसमें जो शिक्षा का स्वरूप है वो कैसा होना चाहिए। तो एक बात पहला है कि बालोधान आप अगर ऑब्जेक्टिव में मिलता है तो टिक कर सकते हैं, और मॉन्टेसरी, मॉन्टेसरी मैडम मारिया मॉन्टेसरी की ये विधि है। और बालोधान जो है ये फ्रोबेल ने बताया था कि बच्चों का जो स्कूल है वो गार्डन टाइप का होना चाहिए, उनका मस्तिष्क जो है वो गार्डन के लिए भरपूर होना चाहिए बच्चों को। तो आप इसलिए देखिए एल के जी से पहले एक प्ले ग्रुप की क्लास चलती है, अब तो प्राइवेट स्कूलों में देखिए, प्राइमरी में तो नहीं, लेकिन एल के जी से पहले प्ले ग्रुप की क्लास वगैरह चलती है। तो वो चीज़ बच्चे वहाँ पे क्या है, ढेर सारे गेम रहते हैं, घोड़े वगैरह रहते हैं, बहुत तमाम गेम होते हैं। तो उन सब चीज़ों को वहाँ पे इसलिए रखा जाता था कि बच्चे जब वहाँ पर आ रहे हैं, पहली बार उनकी एंट्री हो रही है, तो वो सीख सकें, उनको रिलेट किया जाए, वो उस चीज़ को जान सकें, उनका मन लगे, वो स्कूल आने की उनकी हैबिट डाली जाए। तो ये सब भी तरीके हैं जो शिक्षा के स्वरूप को सहायता करते हैं, बच्चे उसमें सीख सकते हैं। ये रही आज के लास्ट क्वेश्चन था, ये हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। हमने टॉप सेवन्थ क्वेश्चन को डिटेल में जाना। ये हमारा फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन था, वो भी हमारे बाल विकास के पहले चैप्टर से हमारे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे मैंने आपको यहाँ पर कंडक्ट करवाया। टोटल अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करवाया है। आज की क्लास यहीं तक, हम इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.